सो बच्चों अभी तक अपन ने क्या देखा, OR, AND and NOT. Now we are going to combine this gates. हम इन गेट्स को अब कंबाइन करने वाले हैं एक अप्रोप्रिएट रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। जब हम Logic Gates, जो तीन बेसिक गेट्स हमने पढ़े हैं एंड, और और NOT, इनको कंबाइन करते हैं तो that is called the combination of the gate for our required, our desired output. जो डिजायर्ड और डिजायरेबल आउटपुट के लिए अगर हम लोग जब इनको ऐड करते हैं, कंबाइन करते हैं, so for that combination we are having the different different combination. उसमें होते हैं एक एंड, NAND होता है, NOR होता है। तो देखिए द थ्री Logic Gates, जो थ्री बेसिक गेट्स हैं OR, AND and NOT, when connected in the various combinations gives us logic gates such as NAND, NOR, इस टाइप के जो गेट्स हमको मिलते हैं, which are the universal building blocks of the digital circuit. ये यूनिवर्सल बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं डिजिटल सर्किट के, जो कॉम्बिनेशन के थ्रू हम लोग लेकर आते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बच्चे NAND gate के बारे में। What is NAND? N A N D, NAND gate. NAND gate का कहना है कि I am combining with the NOT and AND, मतलब एंड है दो इनपुट वाला, जिसको दो इनपुट हो नहीं तो आउटपुट देगा, है ना, दोनों स्टेट्स पे वन होना तो आउटपुट स्टेट वन आएगी। एंड और उसमें तुम NOT लगा रहे हो, मतलब उसको NOT के साथ कंबाइन कर रहे हो। NOT क्या बोलता है कि आप वन दोगे तो मैं जीरो दे दूंगा, जीरो दोगे तो मैं वन दे दूंगा। मीन्स इन दोनों का कॉम्बिनेशन बनकर आ रहा है आपका NAND gate. Means the basic logic gate is combined और the combination of the AND and NOT gate. तो देखिए किस तरह से इसको कंबाइन करते हैं हम लोग। हमने क्या करा, अपना AND gate लिया, ये AND gate है, और उसमें आगे लगा दिया आपका NOT gate, ये NOT gate की आगे कनेक्ट कर दी। ओके, सो यहाँ से मतलब अब अगर अपन दिमाग पहले ही लगा लेते हैं, इनपुट दिया, दोनों वन वन दिए, आउटपुट वन आ ही रहा था कि आगे तुमने NOT को लगा दिया, तो इन आउटपुट जीरो, तो वन देने पे आपको पता है AND gate में जब हम दो वन सिग्नल्स पे ए और बी पर वन वन होगा तो आउटपुट वन आएगा, बट जहां आउटपुट आना था वहीं आउटपुट पे हमने NOT को लगा के रख दिया है, तो वन की जगह वो क्या हो गया, जीरो, because NOT बोलता है कि वन दोगे तो जीरो होगा, तो मतलब कि यहाँ से दो जीरो दो, यहाँ पे वन आएगा कि जीरो आएगा, जीरो आएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आउटपुट आ जाएगा ना वन। या एक जीरो दोगे एक वन दोगे, एंड बोलेगा कि मैं तो आउटपुट जीरो दूंगा, वो जीरो आउटपुट NOT के कारण क्या हो जाएगा, फाइनल आउटपुट क्या दे देगा, वन दे देगा। तो ये देखते हैं, अब समझ आया कि कहाँ से, तो जीरो वन पे भी अगर आपको एंड को काम कराना है तो उसको NAND बना दो। जीरो और वन पे जब एंड काम नहीं करता है, उसको काम करवाना है तो उसके आगे NOT किए, NOT को लगा दो, है ना, मतलब उसको NAND बना दो तो काम करेगा। एन एंड डी NAND सब काम करता है, है ना। तो देखें इसकी बुलियन एक्सप्रेशन क्या बोलेगी, y is equals to A dot B के ऊपर NOT लग गया, उसका NOT A डॉट बी का ये NOT बार लग गया, है ना, not of A dot B, मतलब ए डॉट बी अगर जीरो आ रहा है तो मैं वन दूंगा। समझ गए, देख लो NAND क्या करता है, जीरो वन पे वन देता है, वन जीरो पे वन देता है, मगर वन वन पे जीरो दे देता है, उल्टा काम करता है। और जीरो जीरो पे जीरो आ रहा था तो वन ही आया, मतलब एंड के सारे काम को, एंड के आने वाले सारे आउटपुट्स को ये उल्टा कर देता है, इसलिए इसको NAND बोलते हैं हम। कि हम हमारे डिज़ायर्ड आउटपुट अगर एक सिग्नल हाई लेवल, एक लेवल हाई करके सिग्नल अगर अपन दे रहे हैं तो मतलब वन दे रहे हैं तो भी काम होगा, दो दे रहे हैं तो काम नहीं होगा, मतलब एंड के काम को उल्टा कर, आउटपुट will not get. तो इसका Truth Table कैसे बनेगा, ए पे जीरो, बी पे जीरो तो वाई पे वन, वहाँ क्या था एंड में जीरो था, मगर यहाँ पे वन आ गया क्योंकि NAND काम कर रहा है, आगे NOT को लगा के रखा है। जीरो वन वन हो जाएगा, एक दिया यहाँ जीरो आता मगर वो जीरो के कारण, NOT के कारण वो दैट जीरो विल बिकम वन. फिर बच्चे के अगर आप वन लगाया जीरो लगाया तो भी वन, मगर वन वन लगाओगे तो जीरो देगा। दोनों तुम इनपुट दोगे तो आउटपुट नहीं आएगा NAND गेट में, ये कहना है, सिंपल सी बात, ठीक है। सो हमने बात करी NAND गेट की। एक और कॉम्बिनेशन होता है NOR. अब तुमने और पढ़ा था, और में तुमने कहा था कि सर वन दो या जीरो दो आउटपुट वन आएगा। मैंने कहा तुम वन दो जीरो दो तुम्हारा आउटपुट वन आएगा। इसके आगे मैंने NOT लगा दिया, NOT लगाने से तुम्हारा आउटपुट जीरो हो गया। बात वही है, कॉम्बिनेशन करा है हमने, one zero will give us one, but not उसको क्या कर रहा है, चेंज कर रहा है, है ना, वन को वापस जीरो में कन्वर्ट कर रहा है। इससे अच्छा एक काम करो, दोनों जीरो दे दो, ये जीरो आएगा, ये वन दे देगा।
मतलब कि सर और और नॉट का कॉम्बिनेशन है नॉर। तो देखें इस लॉजिक गेट में क्या होता है। This gate is a combination of OR और नॉट. इसका सिंबल हम इस तरह से लेते हैं, ये आपका और और उसमें कनेक्ट कर दिया नॉट, तो इट बिकम्स नॉर। ये NOR गेट बन गया है बच्चे। मतलब तुमने <laughs> एक सिंपल सी बात, पहले तुमने कहा कि सर हम गाड़ी किसी भी तरह से चालू कर सकते हैं, है ना, मैं गाड़ी खुद ही कह रही कि अब मैं नहीं चालू होने दूंगी, तुम चालू करो, तुम किक मारोगे गाड़ी बंद हो जाएगी। होता है कई बार पेट्रोल वेट्रोल कुछ भी होता है, इशूज़ आते हैं, सेल्फ मारते हैं गाड़ी बंद हो जाती है, स्टार्ट ही नहीं होती है। ऐसा तो नहीं होता ना अपने आप गाड़ी स्टार्ट होने लग जाए, वो अपने आप तो हो ही नहीं सकती। मगर हाँ, यहाँ सिंपल अपने जो लॉजिक गेट्स के जो कॉम्बिनेशन चल रहे हैं ना लॉजिक गेट्स, इसमें कुछ भी लॉजिक लाए कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। मतलब कि आप बोलोगे एक सिग्नल देने से भी काम बन रहा था, मगर आप वो बोलेगा एक भी दो तुम तो भी काम नहीं बनने दूंगा मैं। आप अगर एक भी देंगे तो भी काम यहाँ पर नहीं बनेगा, नॉट लगा दिया गया है आगे। इतनी बात समझ में आ रही है? तो देखो जरा इसकी बुलियन एक्सप्रेशन क्या बोलेगी। आपने ए प्लस बी वाला कॉम्बिनेशन लगाया था, बुलियन एक्सप्रेस किस, बुलियन एक्सप्रेशन किसकी बनाई थी? तो बुलियन एक्सप्रेशन आपने बनाया था और का, वहाँ ए प्लस बी था, अब हमने ऊपर बार लगा दिया, मतलब not of A plus B, है ना, नॉट लग गया। तो देखते हैं, देख लो तुम, तुमने नॉर जब लगाया तो बोल रहा है NOR A plus B not, तो किस तरह से एक्सपांड हुआ, मैंने बोला ना आगे और के नॉट लगा दो। यहाँ से सिग्नल दे रहे हैं वन, जीरो आ रहा है, यहाँ वन दे रहे हैं जीरो आ रहा है, दोनों वन दे रहे हैं तो भी जीरो, दोनों जीरो वन आ रहा, और का उल्टा काम चल रहा है यहाँ, ठीक है। एक्सप्रेस हुआ और को हमने नॉट के साथ डिवाइड कर दिया बच्चे, ठीक है। Truth Table इसकी क्या बोलेगी फिर, जीरो जीरो वन, बाकी सब जीरो, कुछ भी नहीं बचता है ना। बच रहा है क्या? नहीं बच रहा है, क्योंकि आगे नॉट लगा हुआ है और आप ए प्लस बी का कॉम्बिनेशन कर रहे हो तो zero plus one zero, zero plus one one but not zero, one plus zero one but zero, one plus one यहाँ वन वन लग रहा है, आउटपुट वन आएगा बट नॉट के कारण that becomes in the zero. तो ये जो NOR गेट है ये नॉट और और का कॉम्बिनेशन है, मतलब एंड और नॉट का कॉम्बिनेशन बना NAND, नॉट और और का कॉम्बिनेशन बना नॉर, ठीक है बच्चों। अब हम बात कर रहे हैं एक्सक्लूसिव ऑर गेट की, मतलब इसी कॉम्बिनेशन ऑफ गेट्स में हम लोग बात करने वाले हैं एक्सक्लूसिव ऑर गेट। इसको कई बार ई ऑर गेट भी कहा जाता है, कई बार एक्स ऑर गेट भी कहा जाता है, एक्स ऑर गेट या एक्सक्लूसिव ऑर गेट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे।
देखिए एक्सक्लूसिव OR गेट की जब हम बात करते हैं, ये एक इस तरह का कॉम्बिनेशन होता है, मतलब जो इनपुट तो दे रहा है आपको, it is giving you the input. जब हम इसको कोई टू इनपुट देते हैं तो उसमें से किसी एक पर ही ये वन एज अ आउटपुट देगा। मतलब इसका कहना है कि in XOR gate the output of a two input, two input XOR gate that attains the state 1 if one adds only input attains the state 1। मतलब कि इनपुट में अगर 1 ऐड करने पर स्टेट 1 आ रही है तो ही आउटपुट में 1 आएगा, अदरवाइज आउटपुट में 1 नहीं आएगा। मतलब अगर हम बोले तो 0 0 है तो कुछ नहीं है, 0 1 है तो कुछ है, और 1 1 है तो उसको कोई मतलब नहीं, मतलब 1 ऐड करने पर 1 आना माँगता है, इस तरह की बात उसने करी। तो देखें इसका जो सिंबल होता है बच्चे, हम इस तरह से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, that is the symbol for the XOR gate. और इसकी जो बुलियन एक्सप्रेशन बनती है that is little bit different. वो कहती है कि y output is equals to A B. तो यहाँ पे जो आपने सर्कल लगाकर प्लस लगाया है, in circle plus, that is known as, that in circle plus is known as the XOR operator. इसको हम बोलते हैं XOR operator. This operator is also called the XOR operator. XOR gate, तो इसको अपन एक्सटेंड कैसे कर सकते हैं, तो we can extend it like this, A B naught plus A naught B, like this. So means A B naught, तो ए है, बी नॉट नहीं है, जो बी का सिग्नल आ रहा है, प्लस ए नॉट मतलब ए नहीं है और बी का सिग्नल है। So that will gives you the Y, that will gives you the Y. तो इसकी अगर अपन Truth Table देखते हैं तो देखिए आपको Truth Table बोल रही है कि अगर आपने इनपुट ए दिया, ए बी नॉट मतलब जीरो है, ठीक है, ये जीरो हो गया, मतलब ए बी ए, मतलब इसको अपन अपन जमाएँ, यहाँ से सीखें तो ए जीरो बी जीरो का नॉट वन, ठीक है, इंटू हो रहा है ना, plus B as it is zero और ए का नॉट मतलब वन, तो ये तो जीरो ही होगा ना, ओके। बट नाउ जीरो वन पर ये वन दे रहा है, तो जीरो वन पर वन दे रहा है, तो अपन इसको अगर देखते हैं तो A zero B naught also zero, B one है तो बी का नॉट, बी नॉट जीरो है ना, प्लस A not, A zero है तो ए नॉट वन और B as it is one, A not B था तो वन इंटू वन वन आ गया। बात समझ में आई आपको? तो एक्सक्लूसिव OR गेट इस फंक्शन पर काम करता है और जो ऑपरेटर हम लगा रहे हैं दैट इज XOR ऑपरेटर। ठीक है बच्चे, अब ऐसी होता है exclusive NOR gate, E NOR, ठीक है, एक्स नॉर, इस टाइप के हम इसको बोल सकते हैं। तो एक्सक्लूसिव नॉर कहता है कि इसको दोनों या तो जीरो माँगता, मतलब इनपुट में से जो दो सिग्नल आ रहे हैं वो दोनों या तो जीरो हो या दोनों वन हो, मतलब दोनों हाई लेवल हो, दोनों हाई हो, बोथ सिग्नल्स आर हाई और तो both signals are zero. In that condition it will give you the output high, high output देगा वो। मतलब in XNOR gate the output is in the state 1 when its both inputs are the same, that is both 0 और 1, मतलब दोनों सेम होना चाहिए, दोनों इनपुट सेम होना चाहिए। तो देखें इसको, it is the symbol for XNOR। NOR तक का सिंबल तो आपका यहाँ आगे आप एक डंडी लगा रहे हो इसकी, है ना, that is the symbol for the XNOR। तो XNOR को अपन देख रहे हैं तो इसका बुलियन एक्सप्रेशन किस तरह से रिप्रेजेंट होता है बेटा, ए XOR ऑपरेटर बी, है ना, उसका क्या कर दिया आपने, नॉट निकाल लिया कुल मिला के। मतलब ये इस तरह से रिप्रेजेंट होता है कि A dot B plus A not dot B not. इसी फॉर्मूले को याद रखना, इसी फॉर्मूले को मैं Truth Table में आपको प्रूफ करके दिखाऊँगा, ठीक है। तो देखते हैं A dot B A not dot B not, है ना। तो देखिए क्या होता है, इसकी Truth Table अगर अपन बना के देखते हैं तो ये हमको क्या बोल रहा है, देखिए exclusive NOR A B and this is Y. Okay बच्चे, तो ए बी और वाई देखते हैं तो क्या हो रहा है, ए ज़ीरो है, आपने रखा ज़ीरो, ठीक है, बी ज़ीरो है, आपने रखा ज़ीरो, ठीक है, ए नॉट वन है, बी नॉट वन होगा, आंसर वन मतलब ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। अगर हमने क्या करा, ज़ीरो वन रखा तो ये ज़ीरो देगा, तो ज़ीरो देखो कैसे देगा ये, ए ज़ीरो वन तो वन ही रहने दो, प्लस फॉर्मूले में चल रहा हूं मैं, A not one B not zero, simple सी बात, both are zero, answer will be zero. One one ऐसी अगर यह इसी का उल्टा होगा ये भी ज़ीरो होगा। वन वन अगर आप ऑपरेटर में लेते हैं, वन वन इनपुट दे रहे हैं, दोनों हाई इनपुट्स हैं आपको दिख रहे हैं, तो वन वन अगर अपन देखते हैं तो वन वन का भी करके देखते हैं, One into one plus A dot B, A naught dot B naught, one का नॉट जीरो, बी का नॉट जीरो, जीरो जीरो जा जीरो, बचा वन, तो आ गया वन। मतलब उसके according to the definition when the both inputs are the same, that means they both are one और जीरो और वन। ठीक है बच्चे, ये तो हमने बात करी किसकी, एक्सक्लूसिव नॉर की। ठीक है, आपने देखा एक्सक्लूसिव नॉर गेट। अब हम बात करते हैं एक्सक्लूसिव और एक्स और के लिए। ठीक है, क्या हो रहा है देखिए, ये थोड़ा सा एक्सक्लूसिव नॉर ही होगा, है ना, यहाँ थोड़ा सा तो Truth Table जो हम देख रहे हैं एक्सक्लूसिव नॉर के लिए वो यही है, zero zero one zero one zero, जो टेबल मैंने आपको बताई है अभी वही टेबल यहाँ पर बनेगी आप। ठीक है, that is exclusive NOR, exclusive OR अपन लोग देख चुके हैं।